हेलो गाइस, आप देख रहे हैं लेट्स स्टडी यूट्यूब चैनल, जिसमें आज हम एक क्वेश्चन पढ़ेंगे, prove that one by root two is irrational. किस तरीके से सॉल्व करेंगे? सबसे पहला हमारा स्टेप ये होता है कि जिसको irrational प्रूव करना है उसको हम रेशनल मान लेते हैं। तो इसलिए पहला स्टेप होगा let one by root two is rational number. दूसरा स्टेप है, क्योंकि ये रेशनल है इसलिए इसको ए बाई बी के फॉर्म में लिखा जा सकता है, जहां पर बी की वैल्यू जीरो के बराबर नहीं होनी चाहिए। ये आप क्लास नाइन्थ में पढ़ चुके हैं। अब क्योंकि ये वन बाई टू को ए बाई बी के फॉर्म में लिखा जा सकता है, इसलिए हम दोनों को इक्वल कर दिए हैं, यानी ए बाई बी के फॉर्म में इसको लिख दिए हैं, यानी one by root two is equal to A by B. अब क्या करेंगे, रेसिप्रोकल कर देंगे। रेसिप्रोकल का मतलब होता है कि उलट देंगे, यानी कि जो नीचे है उसको ऊपर और जो ऊपर है उसको नीचे कर देंगे। तो इसका रेसिप्रोकल करने के बाद से आप स्क्रीन पे देख पाएंगे कि रूट टू ऊपर हो गया, तो इधर रूट टू और जो नीचे है वो ऊपर, यानी कि बी ऊपर और ए नीचे, जो कि बी बाई ए हो जाता है। अब आप देखेंगे कि राइट साइड में फ्रैक्शन में है नंबर, और फ्रैक्शन में यानी कि बी बाई ए, और ए की वैल्यू भी जीरो के बराबर नहीं है और बी की वैल्यू भी जीरो के बराबर नहीं है। इट मीन्स कि ये क्या है, एक रेशनल नंबर है, क्योंकि ए बाई बी के फॉर्म में ये यहाँ पे डिनोटेड है। तो जब राइट साइड अगर रेशनल नंबर है तो लेफ्ट साइड भी रेशनल नंबर होना चाहिए। इट मीन्स कि रूट टू भी एक रेशनल नंबर होना चाहिए। तो यहाँ पे हम एक स्टेटमेंट लिखेंगे कि b by A is rational number, यानी कि बी बाई ए एक रेशनल नंबर है। इसके हिसाब से रूट टू भी रेशनल नंबर होना चाहिए, जो कि एक फैक्ट यानी कि रूट टू जो है वो irrational है, तो उस फैक्ट का विरोध कर रहा है। क्यों ये विरोध कर रहा है? क्योंकि हमने स्टार्टिंग में ही वन बाई रूट टू को ही रेशनल नंबर मान लिया था। तो हम जो स्टार्टिंग में गलत माने हैं उसके वजह से सारा सोल्यूशन गलत आ रहा है। इसके लिए जो स्टार्टिंग में हम गलत माने थे उसको हम करेक्ट कर देंगे, और उसका करेक्शन क्या होगा कि one by root two is irrational number. तो ये था सोल्यूशन। और इसके बाद से अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। अपने डाउट को आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching this video.